रेडियो प्लेबैक इंडिया के सभी श्रोताओं को पिट्सबर्ग से अनुराग शर्मा का प्यार भरा नमस्कार। हिंदी साहित्य के सबसे पुराने साप्ताहिक पॉडकास्ट कार्यक्रम बोलती कहानियाँ में एक बार फिर आपका स्वागत है। मित्रों 22 अगस्त 1948 को इलाहाबाद में एक बच्ची का जन्म हुआ था, जो आज हिंदी की प्रमुख लेखिकाओं में गिनी जाती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नासिरा शर्मा की। रेडियो प्लेबैक इंडिया परिवार की ओर से आज हम आपको सुना रहे हैं उनकी संस्मरणात्मक रचना, उड़ान भरने को तैयार लड़की, ऋतु कौशिक के स्वर में शिवना प्रकाशन के सौजन्य से। तो आइए सुनते हैं उड़ान भरने को तैयार लड़की।
Radio Playback India.
प्रस्तुत है नासिरा शर्मा की लिखी कहानी, उड़ान भरने को तैयार लड़की। आपको एक किस्सा सुनाती हूँ। बात बहुत पुरानी नहीं, सिर्फ़ बारह साल पहले की है, मगर जहन में उसकी याद आज भी ताज़ा कटी घास की गंध की तरह बसी हुई है। गर्मी के दिन थे, बजे होंगे सुबह के ग्यारह। देखती क्या हूँ, जाली के दरवाजे के पीछे एक दो ढाई साल की बच्ची अपनी बुआ की उंगली पकड़े खड़ी है। मैंने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। ओह, तो ये वफा है, मैंने हंसकर कहा। तो वो अपनी बुआ से और सट गई। मुझे उसे देखकर उस छोटी सी वफा का ख्याल आया जो रेशमी सफ़ेद मुलायम चमकीले कपड़े की फ्रॉक पहने हबीब की गोद में आई थी। खाने के वक्त उसे चाबी का गुच्छा खेलने को देकर माँ बाप खाने की मेज़ की तरफ़ चले गए। वो चाबी का गुच्छा मुँह में डाले चाबियाँ चूस रही थी। मुझे ये देखकर परेशानी सी लग रही थी। जब बहलाकर मैं कुंजी का गुच्छा ले उसको कोई और चीज़ थमाती, वो पूरे बिस्तर पर लौटकर ऐसी चीखें मारती कि मैं घबराकर उसको गुच्छा वापस कर देती।
लेसी सफ़ेद जांघियों के बीच से निकली दोनों टांगें गजब का ब्लैक एंड वाइट कंट्रास्ट दे रही थी। पैरों में पायल, हाथों में सोने की चूड़ियाँ, गले में हार और उंगली में नन्ही सी अंगूठी थी। बस कान खाली थे, जो बालों से ढके थे। मेरा लगातार उसे देखकर मुस्कुराना बजाय मेरे करीब लाने के उसे मुझसे दूर ले जा रहा था। वो धीरे धीरे कुछ कह रही थी। चलते हैं, तुम बिस्किट खाओ। फूफी धीरे से कहती, मगर वो उनकी साड़ी का पल्लू पकड़े बैठी रही। इस वक्त उसके बदन पर सूती फ्रॉक थी। वो सारे सुंदर तोहफे उसके पापा के सऊदी से लाए उपहार थे। अब वो गाँव से आई थी ताकि पापा के साथ दिल्ली में रह सके, जो विदेश की नौकरी छोड़ चुके थे। वफा लगभग रोज किसी न किसी के साथ मिलने आती, मगर जब तक रहती तब तक घुटती रहती थी। उसका नाम नर्सरी में लिखवाना था। उसके पापा को चिंता थी कि ये भोजपुरी के अलावा कोई और भाषा बोल नहीं पाती, फिर इसका दाखिला होगा कैसे? वफा की मम्मी उससे भोजपुरी में बात करती थी। वो भी ऐसी गाढ़ी भोजपुरी में बातें होती जो अक्सर उसके पापा को भी समझ में नहीं आती थी। हबीब अब बच्चों को देख चुके थे। उनका अरमान था कि बेटी उसी तरह रहे और सुंदर लगे, पढ़े और आगे बढ़े। कुछ दिन इसी तरह से गुजर गए। आखिर एक दिन हबीब ने अपने सीने में दबी ख्वाहिश अपनी भाभी से कह दी। बात मेरे कानों तक पहुँची। मुझे बच्चे वैसे ही प्यारे लगते हैं। मुझे उसे अपने साथ रखने में क्या एतराज़ हो सकता था, बशर्ते कि वो मेरे साथ रह सके। नया मकान हमारा छतरपुर में था, नौकर मिले नहीं थे। खाना पकाने से सफ़ाई करने वाले माली नौकर पीछे छूट गए थे, मगर वो मुझसे बराबर मिलने आते। मकान में कुछ अधूरे काम पड़े थे जो साथ साथ चल रहे थे। उसी में मेहमानदारी और लंबी छुट्टी गुजारने वाले रिश्तेदार भी ताता बांधे हुए थे। बेटा बसंत विहार में रह रहा था। वफा से मेरी दोस्ती शुरू हुई, मगर उसकी तरफ़ से कोई रिस्पॉन्स न मिलता, सिवाय एक जुमले के। अब अपने घरे जाई? <laughs> मगर पिता का सख्त ऑर्डर था कि इसको एक हफ़्ते मम्मी के पास रहना है। मेरा घर उसके लिए गुरुकुल था। नौहे, शेर, कविता क्या नहीं था जो मैं उसकी नन्ही जबान से न कहलवाती, और उर्दू हिंदी शब्द का उच्चारण तो वो कर लेती, मगर कुछ चीज़ें अपनी वोकेबलरी के मुताबिक कहती तो मैं खिलखिलाकर हंस देती, जैसे मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, और वो सुनाती, मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैग रखना। <laughs> पता नहीं किस शरारती मूड में मैंने मियाँ चिरकीन का एक शेर उसे याद करा दिया। मियाँ चिरकीन जब कपड़े बदलते थे, बजाय इत्र के वो मूत्र मलते थे। शाम को जब वफा का पूरा खानदान उससे मिलने आता तो वफा को सीढ़ियों के बीच छोटे से चबूतरे पर खड़ा कर स्टेज बनता और वो अपनी कविता नज़में सुनाती थी। सब तालियाँ बजाते। वो ये सिर्फ़ एक बात के लिए कर रही थी, जिस तरह एक कैदी अपनी आज़ादी के लिए बेचैन रहता है। मुझे नहीं पता था कि एक दिन वो मियाँ चिरकीन का शेर भी सुना देगी। बजाय इत्र के वो मूत्र मलते थे। उसके मलने शब्द पर मैं हंस दी, मगर उसकी बुआ और चचा के जो बच्चे लड़के यहाँ पढ़ रहे थे, उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो ये शेर सुनकर कैसे रिएक्ट करें। यही शेर जब काफ़ी दिनों बाद उसने अपने ताया को भी सुनाया तो उसको बताना पड़ा कि मूत्र का मतलब क्या होता है। इसके बाद उसने वो शेर अपने स्टेज शो में सुनाना बंद कर दिया। एक दिन मैंने कहा, वफा, तुम क्यों बेचैन रहती हो? ये कौवा रोज आता है, कुछ खाता पीता है और उड़ जाता है। क्यों ना तुम इससे शादी कर लो और इसके संग जब चाहना उड़कर मम्मी से मिलाना। उसकी आँखों में जैसे चमक आ गई और पहली बार चहक कर बोली, कर लेब। उसका दिमाग कौवे में उलझ गया, बल्कि कहना चाहिए पट गया और वो इत्तला देती, कौवा आ गया, कौवा उड़ गया। उन्हीं दिनों मुंबई से डॉक्टर शर्मा के भतीजे आए। खाने की मेज पर चहकती हुई उन्हें बताती कि मैं कौवे से शादी करने वाली हूँ। उन्होंने भी बातचीत आगे बढ़ाते हुए कहा अच्छा मैं तो तुम्हें अपने साथ मुंबई ले जाने की सोच रहा था। ये वाक्य उसके लिए उम्मीद का एक नया दरवाज़ा खोल गया। जैसे ही मैं मेज से उठी, वो फ़ौरन बोली, मैं आपके साथ चलूँगी, फिर वहीं से घर चली जाऊँगी, मम्मी लगे। एक दिन वो ग्रीन रूम के पास पड़ी कुर्सी पर बैठी ए बी सी पढ़ रही थी। मैं बेडरूम में थी। अन्नी अपने जर्मन शेफर्ड के साथ लॉबी में दाखिल हुए और मैं कमरे से निकली। कुत्ता जैसे ही लॉबी में घुसा उसे देखकर वफा की जो हालत हुई, वो इतनी मजाकिया थी कि आज भी उसे याद करके हँसी आती है। मगर उस वक्त उसे डर से निकालने के लिए मैंने उसे लिपटाकर थपकी दी। पैकेट का खाना, विटामिन्स, बिस्किट खाने वाला कुत्ता घर में घुसते ही किचन में जाता और डस्टबिन को उलट देता।
अन्नी इस हरकत से दुखी, झुंझलाए उसे पकड़ते और कहते कि सब इस बेचारे से डरते हैं। उन्हें नहीं पता यह कुत्ता बहुत फ्रेंडली और सोशल होता है। चौराहे पर पानी भरती औरतें इसको देख चीखने लगी, बच्चे भागने लगे। असली बात है कि उन लोगों का लगाव सिर्फ़ देसी कुत्ते तक है। मैंने भी मज़ा लिया। अन्नी, इसको आदाब करना कब सिखाओगे? वो आपका जिम्मा है। खैर, कुछ लम्हों बाद टीपू ने दो पैरों पर खड़े होकर सबको नमस्ते किया। सब उसे प्यार दुलार दिखाते हंस रहे थे, मगर वफा का नन्हा सा दिल इंजन की तरह अभी भी शोर कर रहा था। हफ़्ता गुजर गया, दूसरा शुरू हो गया। वफा थोड़ा बहुत हिंदुस्तानी जबान बोलने लगी। शायद मजबूर थी इस नए वातावरण में, जहाँ न उसके स्वाद का खाना था, न बोली, न चेहरे, न ही भरा पूरा परिवार और साथ खेलने वाले बच्चे। उसकी तकलीफ़ मैं अंदर तक महसूस कर रही थी, मगर उसके एडमिशन की समस्या तो हल करनी थी। आखिर वो दिन आ ही गया, जब मैं अलग मूड में थी। वफा के बुआ का बेटा किसी काम से आया। वफा भोजपुरी में कुछ कह रही थी। फारूख ने चलते हुए कहा, वफा साथ चलने की जिद कर रही है तो ले जाओ। मेरे इस सहजता से कहने का वो दोनों कुछ और मतलब निकाल बैठे। समझे, मैं गुस्सा होकर कह रही हूँ। वफा की आँखों में घोर निराशा की ऐसी उदासी भय के साथ उभरी कि मुझे हंसकर कहना पड़ा, जाओ, कह तो रही हूँ। मैं बता नहीं सकती। उस ढाई साल की बच्चे की जो दबी दबी मुस्कान उसके मासूम होठों पर उभरी और काली आँखों में एक साथ प्यार, धन्यवाद और अपनाइयत की किरणें फूटी, उस हल्की मिठास का बयान मेरे शब्द नहीं कर सकते। उस दिन से वफा ने मेरी दोस्ती, ममता, टीचर वाली सख्ती को सिर्फ़ कबूल ही नहीं किया, बल्कि जो काम मैं दस पंद्रह दिनों की कोशिशों में न कर पाई, वो अचानक एक लम्हे में हो गया। फिर तो वफा बड़ी खुशी से आती और माँ के साथ लौट जाती। माँ शिकायत करती कि वहाँ बड़ी मुश्किल से एक रोटी खाती है। अब मैं क्या बताती कि वो खाने की मेज़ पर राम के दाहिने तरफ़ बैठकर आराम से दो फुलके खाती है। सारे दिन फूलों की क्यारी, आंवले के पेड़ के चारों तरफ़ घूम घूम कर गाना गाती तो कभी कविता पढ़ती। उसकी आवाज़ मीठी, धीमी और लोचदार थी।
वफा दरअसल एक संयुक्त परिवार सिवान जिला के गोपालगंज के सिद्दीकी परिवार के पाँचवें बेटे की पहली औलाद थी। सिद्दीकी परिवार उस इलाके में इज़्ज़त की नज़रों से देखा जाता था, जहाँ शिक्षा, जायदाद और परंपरागत बिहारी समाज का ताना बाना था। लड़कियाँ भी शिक्षा प्राप्त कर रही थीं, मगर सब कुछ उस इलाके की सरहद में ही, वहाँ जो मौजूद था उसके अनुसार चल रहा था। जहाँ धार्मिक शिक्षा थी, वहीं अंग्रेज़ी स्कूलों की पढ़ाई भी थी। खानदान से जो पटना से निकल दिल्ली की तरफ़ आया तो उसे महसूस हुआ इश्क के इम्तिहान और भी हैं। बिहार प्रांत से मजदूर, तकनीशियन, डॉक्टर, इंजीनियरों का जाना जहाँ कलकत्ता की ओर होता था, अब भारत के विभिन्न शहरों और मध्य पूर्व के सभी देशों में हो गया, जिसमें मुख्य धारा से जुड़ने की संभावना और ललक जाग उठी थी। वफा के पापा भी विदेश यात्रा के बाद अपनी बेटी के लिए एक खूबसूरत सपना देख रहे थे। इस नए घर में दोपहर में अकेली मैं रह जाती थी। डॉक्टर शर्मा विश्वविद्यालय या मीटिंग, बेटी अपने ऑफ़िस। अचानक मेरी तबीयत खराब हो जाने की वजह से सभी परेशान थे कि मेरे पास कौन रुकेगा। तय पाया कि वफा को छोड़ दिया जाएगा मेरे पास, ताकि घंटी बजने पर वो पूछ सके कि कौन आया। कुरियर और पार्सल में डाकिया मुझ तक पहुँच जाएगा ताकि मैं हस्ताक्षर कर सकूँ। मैं कुछ लिखती, पढ़ती, वफा अपनी एबीसी का अभ्यास करती या फिर <laughs> तस्वीरों में रंग भरती। एक दिन वफा नहीं आई। रोज उसे छोड़ने कोई ना कोई आता था। कुछ देर बाद मैं किचन में गई तो मुझे लगा जैसे कोई बाहर है, खासकर दरवाजे के पास। बाहर निकलकर दरवाज़ा खोला तो देखा वफा है। कब आई? मेरे पूछने पर उसने जवाब नहीं दिया। आज वो फ्रॉक की जगह बैंगनी शलवार दुपट्टा और आँखों पर गॉगल्स लगाए थी। शायद ये कपड़े किसी फूफी ने उसके लिए भेजे होंगे। मेरे चेहरे पर मुस्कान उभरी। वो ठीक फ़िल्म एक्ट्रेस शकीला का छोटा मॉडल लग रही थी। उसके चेहरे पर पसीना था। अंदर लाकर मैंने उसे जैम और टोस्ट दिया, फिर बिखरे तार जोड़ने लगी। वफा के पापा ने उसे लेन के शुरू में छोड़ दिया होगा, शायद विश्वास पैदा करने के लिए। और कुछ देर उसे जाते देखने के बाद वो ऑफ़िस निकल गए होंगे। मगर वो ये भूल गए थे कि उसके हाथों की ऊंचाई दरवाजे पर लगे हुक तक नहीं पहुँच सकती थी, न घंटी तक। उसकी हल्की हल्की दस्तक अंदर के कमरे तक पहुँची न होगी।
फ़ोन पर बात की तो पता चला कि वो ठीक दस बजे आई थी, बारह बज रहे थे। पूरे दो घंटे वो धूप और छांव के बीच खड़ी रही, न रोई, न चीखी। अंदर आके उसने अपना काम करना शुरू कर दिया। उसके रंगों के शेड को देखकर मैं ताज्जुब करती कि इसके अंदर की दुनिया कितने सूफियाना रंगों से बनी है। देखो, घंटी बजी है। दूसरे दिन की बात है, उसने लॉबी की जाली से पूछा, कौन साहब हैं? आपका नाम क्या है? अंदर आ जाइए। पानी लेंगे? अम्मा जान अंदर है। डाकिया अंदर आकर कहता, बेहद प्यारी बच्ची है, पूछ रही थी कौन साहब हैं। एक दिन मैं लिखने में ऐसी डूबी कि भूल गई कि वफा को लंच देना है। कलम बंद किया तो याद आया। घड़ी देखी, शाम के चार बज रहे थे। वफा से पूछा, भूख लगी है? मांगा क्यों नहीं? उसने कोई जवाब नहीं दिया और मेरे पीछे पीछे किचन में आई। खाने की मेज पर हम आमने सामने बैठ गए। पता नहीं कैसे मेरे जहन में एक नाम उभरा, काली चींटी। हाँ, ये बिल्कुल काली चींटी है, मेरे बचपन की काली चींटी। जब मैंने उसे इस नाम से पुकारा तो वो हंस पड़ी। उसने तब तक न काली चींटी देखी थी, न ही ये नाम सुना था, मगर मेरे लहजे की मिठास और आँखों में तैरते प्यार की भाषा उसने पढ़ ली और सोच लिया होगा कि ये कोई बेहद प्यारा संबोधन होगा। इसके बाद जब मैं उसे पुकारती, वो किसी हिरणी के छौने की तरह कुलाचे भरती मेरे पास पहुँचती और खिले फूल की तरह हंसती, जी अम्मा जान। कुछ दिनों बाद वफा हमारे साथ रहने लगी। तीन साल से वो मेरी किताबों का रखना, कागज़ कलम को संभालना अपने आप मेरा देखा देखी करने लगी। नर्सरी में दाखिला मिल गया। रिपोर्ट आई कि इस बच्चे को इतना कुछ आता है कि ताज्जुब होता है। कुछ महीनों बाद टीचर ने पूछा, ये अम्मा जान कौन है? वफा उनकी बहुत बातें करती है। एक दिन वफा ने इत्तला दी, अम्मा जान आज हमारे यहाँ खरगोश बन रहा है। खरगोश? खरगोश खाना मना है। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। फिर एकाएक मैं हंस पड़ी। खरगोश नहीं, गोश्त कहते हैं। वो शर्मा गई। आज क्या क्या किया? सफाई। वाह भाई वाह, इस बात पर तो केक खाना बनता है। घर में बेक किए केक का वो टुकड़ा बाहर लॉन में घूमते हुए खाने लगी। मगर शाम तक जो खबर मिली वो खासी दिलचस्प थी।
वफा ने घर का टीवी पानी से धो डाला था। खेल खेल में वफा माँ के रात के उतारे जेवर की दुकान लगाती थी। अब कोई जेवर घर में नज़र नहीं आ रहा था। फारूक ने बताया, मुमानी ने इतनी बार झाड़ू लगाई है और बिस्तर झाड़े हैं कि घर ऐसा साफ़ कभी लगा ही ना था। फारूक के व्यंग में हास्य का ऐसा पुट होता कि आदमी हंसे बिना नहीं रह सकता था। लेकिन फारूक को तब पता नहीं था कि वो जेवर उसी की अलमारी में गंदे कपड़ों के बीच छुपा कर वफा भूल चुकी थी। ज़्यादातर दूसरों के सामने मैं उसे काली चींटी नहीं पुकारती थी, मगर कभी कभी बेख्याली में मुँह से निकल जाता। कुछ इस नाम पर हँसी से लौट जाते, कुछ जिज्ञासु आँखों से ताकते। मेरी सारी किताबों के नाम वो पढ़ने लगी थी। मेरे पास जितनी बाल साहित्य की किताबें थीं, उसने चाट डाली थी। फिर वो जिद करती, अम्मा जान, कोई नई कहानी सुनाए? मेरा स्टडी रूम ऊपर था। कोई इंटरव्यू लेने या मिलने आता और किसी किताब या फ़ाइल की ज़रूरत होती तो वो भाग कर ऊपर से ले आती। शायद क्या, बहुत मुमकिन है कि दुनिया की सबसे कम उम्र लाइब्रेरियन वफा हबीब उर्फ़ <laughs> काली चींटी बन गई थी। एक दिन इंडिया इंटरनेशनल सेंटर के कॉफ़ी शॉप में वफा भी हमारे साथ थी। बच्चों को इजाज़त नहीं थी, इसलिए वो शीशे के उस पार बैठी पेस्ट्री खा रही थी और खाली स्केचों में रंग भर रही थी। जब हम चलने को हुए तो वो कलर बॉक्स और स्केच कॉपी अंदर लेकर आई। उसने राजस्थानी लहंगा और कुर्ता पहन रखा था। लचका लगा पीला दुपट्टा कंधे पर से होकर दूसरी तरफ़ कमर के पास हल्की सी गिरह के साथ लटक रहा था। कवि गंगा प्रसाद विमल हमारे पास आए और वफा का हंसता चेहरा और चमकीली आँखें देखकर बोल उठे, क्या लड़की है, बिल्कुल उड़ने को तैयार। मेरी कई दोस्तों ने कहा, अब वफा बड़ी हो गई है, उसको काली चींटी कहना बंद कीजिए। घर में मेरे अलावा किसी को उसे काली चींटी कहने की इजाज़त नहीं थी। फिर भी मैं सोचने लगी, अगर शादी के बाद उसके शौहर ने उसे काली चींटी कहकर चिढ़ाया तो? आखिर एक दिन मैंने उससे पूछ ही लिया, तुम्हें बुरा लगता हो तो मैं कोशिश करूँगी कि तुम्हें वफा ही पुकारूं? फ़ौरन हंसकर बोली, नहीं नहीं, आप मुझे इसी नाम से पुकारें। उसकी आँखों में वही पुरानी चमक थी, उस दिन वाली खुशी, जब स्कूल से लौटकर उसने बताया, आज मैंने चींटी का चित्र देखा, उसे अंग्रेज़ी में एंट कहते हैं।
समय तेज़ी से वर्षों की सीढ़ियाँ चढ़ रहा था। डॉक्टर प्रेम कुमार द्वारा लिया गया लगभग 200 पन्नों का मेरा इंटरव्यू पुस्तक के रूप में जाने अजीबी नाम से आया, जिसमें उन्होंने कई पन्नों पर जगह जगह काली चींटी का ज़िक्र किया था, जिसको पढ़कर किसको क्या लगा। मगर जब मैं गुजराती लेखिका ध्रुव की पुस्तक कोई उम्मीद बाकी है कि रिलीज़ फ़ंक्शन के लिए अहमदाबाद गई तो मुझसे विशेष रूप से फरमाइश की गई कि आप अपने साथ वफा को ज़रूर लाइएगा। अब गीताश्री का शदीद इसरार था कि मैं उसके संस्मरणों की पुस्तक के लिए काली चींटी पर एक छोटा सा संस्मरण लिख डालूं। कई बार न करने के बावजूद गीता की हठ किसी बड़ी चट्टान की तरह अड़ी रही। अब आप ज़रूर जानना चाहेंगे कि मेरे बचपन वाली काली चींटी और वफा के बीच कौन सा रिश्ता है। मेरे प्रकाशक अमोद माहेश्वरी ने एक दिन पूछ ही लिया, आंटी, आप इसको काली चींटी क्यों पुकारती हैं? मैं हर बार सोचता था। मैंने हंसकर कहा, पहले लाल और काली चींटियाँ अक्सर घरों में काफिले की शक्ल में लाइन से मार्च करती नज़र आती थीं। उसी के साथ चींटे भी, जिन्होंने मुझे बचपन में कई बार काटा और दर्द से मैं रो उठती। पैरों की उंगली से छुड़ाते छुड़ाते खून निकल ही आता था। वही हाल लाल चींटी का था। रसद ढोते ढोते पैरों पर इस बुरी तरह काटती कि वो जगह लाल हो जाती और बड़ी देर तक जलती रहती। उन्हीं दिनों काली चींटी दिखी, जो पैरों से होकर बिना काटे गुजर गई और शक्कर का दाना उठा उसे लेकर रेंगने लगी। पहली मुलाकात में ही काली चींटी से मेरी दोस्ती हो गई। लगा कितनी प्यारी है, अपने काम से काम रखती है, किसी दूसरे को दुख नहीं देती है। कुछ वर्षों पहले अनिल दुबई से लौटे तो मेरे साथ रहने लगे। मैं बराबर ध्यान रखती कि अनिल के लिए खाने की चीज़ें रखी गई हैं, उनका कमरा साफ है। एक दिन अचानक मुझे लगा कि कहीं वफा और उसका छोटा भाई अमन जो मेरे साथ रह रहे हैं, उनके दिल में बिना किसी कारण अलगाव का एहसास तो नहीं भर रही हूँ। एक दिन दोनों को पास बुलाकर मैंने बिठाया और कहा, जानते हो अनिल मेरा बेटा है, उससे मेरा खून का रिश्ता है। मैं चाहूँगी तुम दोनों भी उसका ध्यान रखो। अच्छा, अब ये बताओ तुमसे मेरा क्या रिश्ता है? आप हमारी अम्मा जान हैं। दोनों बोले, बेशक, लेकिन हमारा ना कोई खून का रिश्ता है ना कोई रिश्तेदारी, मगर एक रिश्ता है, वो है प्यार का। और ये रिश्ता दुनिया के हर रिश्ते से बड़ा है, इसको हमेशा याद रखना। अनिल भी वही रिश्ता तुमसे रखेंगे और हम चारों एक साथ रहेंगे।
अक्सर रात को यदि करवट बदलते या किसी तरह की धीमी आवाज़ भी होती है तो अमन पूछ लेता, क्या हुआ मजान? अगर मेरी तबीयत ज़रा भी सुस्त लगी तो दोनों में से एक स्कूल जाएगा, दूसरा घर में रुकने की जिद करेगा। घर बड़ा है, मगर दोनों मेरा बेडरूम शेयर करते हैं। ये धमकी देना काफ़ी होता है, अगर मेरी बात नहीं सुनोगे तो अलग कमरे में रहो। बस दोनों की सिट्टी पिट्टी गुम, आँखें गीली। हमारी तीनों की टीम बागवानी, टीवी देखना, मिलकर कुकिंग करना, जैसी ज़रूरत पड़ी नौकर के न रहने पर। अपने पसंद का खाना बनाया और घोड़े बेचकर सो गए। पिछले चार पाँच वर्षों से बिना माली हम अपना बागीचा देखते हैं। जंगल वाले दरवाजे की तरफ़ अगर सुअर ने बच्चे दिए हैं तो फिर लेडी पिग को ऊपर से खाना देना। बकरियों को फलों के छिलके, कटी घास, छटी पेड़ की टहनियाँ डालते। बिल्ली कुत्तों के लिए मछली का सर फेंकते, चिड़ियों के लिए दाने। दो नवंबर से पहले हमारा बरसात और गर्मी से बौराया बाग नए पौधों से सज जाता है। वफा के हाथ से लगाया कोई पौधा न सूखता। बाज़ार से खाद, बीज, नए गमले, पौधे लाने का काम अंजुम का होता। मुझे नई तरह से गमले तैयार करने पड़ते। खाद मिट्टी में सने हाथ धोकर खाने की मेज पर बैठना टालती रहती और अंजुम कहती, मम्मा, तीन बज गए हैं। अब अमन प्लेट में मेरा खाना ले आता और उसी तरह कौर बना बनाकर मेरे मुँह में टालता जाता। जैसे मैं उसके प्रोजेक्ट बनाते गंदे हाथ रंगों और गोंद से भरे होने के कारण उसके मुँह में निवाला डालती। अक्सर घर में काम करने वाले चकराए रहते, आपस में बातें करते। इस घर का कुछ समझ में नहीं आता, आखिर ये बच्चे हैं किसके? बाहर से मम्मी पापा का फ़ोन आता है, यहाँ ये इनको अम्मा और अब्बू कहते और अम्मा जान। ये सच है कि हमारे बीच हिंदी, भोजपुरी, शिया सुन्नी, काला गोरा, बिहार दिल्ली का कभी कोई अड़ंगा लगा ही नहीं। दो नवंबर की शाम दोनों केक बेक करते, घर सजाते, गुब्बारे फुलाकर लटकाते और शाम ढलते ढलते मेरे पोते काजू अलेक्जेंडर अली शर्मा का हम सब मिलकर बर्थडे मनाते और हमारे लगाए फूलों के पौधों में से किसी न किसी गमले की कली खिल जाती। गंगा प्रसाद विमल जी ने ठीक ही कहा था, उड़ने को तैयार लड़की। एक दिन ऐसा आएगा जब काली चींटी और दिल्लू दीमक, यानी अमन, अपनी अपनी दिशाओं में उड़ जाएँगे। जैसे सब बच्चे शादी या नौकरी करने चले जाते हैं, तब लगता है कि उनकी खाली जगह भरने के लिए कोई न कोई प्रवासी परिंदा इस गुरुकुल में रहने आ जाएगा।